अगले चुनाव में narendra modi जी फिर से नहीं बन रहे हैं प्रधानमंत्री, क्योंकि पिछले नौ सालों से मतलब मोदी जी ने देश का समझिए बंटाधार कर दिया है, भारत का भट्ठा बैठा दिया है। अभी कर्नाटक में मोदी की चटनी बना दी Rahul Gandhi ने, और उसके पहले हिमाचल प्रदेश में मोदी की चटनी बनाई Rahul Gandhi ने, और अभी तो तीन चार राज्यों में और चुनाव होने वाले हैं इस साल, जैसे मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़, तेलंगाना, हर जगह भाजपा की हालत पतली है।
2024 में लोकसभा का चुनाव होगा और narendra modi के राजनीति वजूद को खत्म करने के लिए विपक्षी एकता की बैठक 23 जून को हुई थी और लगातार बिहार की धरती से बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar ने हुंकार भरी थी। लेकिन जिस प्रकार से महाराष्ट्र में सियासी बवंडर देखने को मिला, अब हालात ये हो चुके हैं कि बिहार में महागठबंधन में सब कुछ ऑल is well नहीं चल रहा है। शिक्षा मंत्री और के के पाठक में अभी विवाद थमा ही नहीं था कि लगातार जो अशोक चौधरी मंत्री हैं और वहीं राजद के एमएलसी जो सुनील सिंह है, उनमें कहीं ना कहीं वार पलटवार का जो दौर है वो लगातार जारी है। इस पूरे मामले पे बात करने के लिए हमारे साथ पूर्व IPS Amitabh Das जी हैं, उनसे बात करेंगे और समझने की कोशिश करेंगे कि 2024 में narendra modi को निपटाने के लिए जिस तरह से संकल्प लिया जा रहा है, जो बड़े-बड़े बातें की जा रही है, आखिर हालात ये रहेंगे तो कैसे nitish kumar narendra modi को ठिकाना लगाएंगे। सर, 2024 को लेकर 23 जून को बैठक हुई थी, अब हालात देखिए कि एकजुटता की बात की गई, लेकिन राजद और जदयू वाले ही आपस में आरोप प्रत्यारोप जिस प्रकार से लगा रहे हैं और के के पाठक और शिक्षा मंत्री में जो विवाद चला, अब अशोक चौधरी और राजद के एमएलसी सुनील सिंह एक दूसरे से भिड़ गए। क्या कहेंगे इस पूरे मामले पर?
नहीं, कहना यह है दर्शकों को कि एक बात होता है कि अगले चुनाव में narendra modi जी फिर से नहीं बन रहे हैं प्रधानमंत्री, क्योंकि पिछले नौ सालों से मतलब मोदी जी ने देश का समझिए बंटाधार कर दिया है, भारत का भट्ठा बैठा दिया है, और कोई भी बड़े वादे नहीं पूरे हो सके हैं। ना तो सौ दिन में काला धन आया इस देश का, ना किसी के अकाउंट में पंद्रह लाख रुपए आए, ना हर साल दो करोड़ नौकरियां मिली, ना एक सौ स्मार्ट सिटी बने, ना बुलेट ट्रेन चली, ना दाऊद इब्राहिम पकड़ाया। सिर्फ जुमलेबाजी और हवाबाजी पर narendra modi ने सरकार चलाई है, तो इनका तो जाना तय है। अब अगला सवाल ये है कि इन्हें चुनौती कौन देगा मोदी को? तो हाँ, तो जब ये है, देखिए अगली तारीख जो है वो मुझे लगता है सत्रह और अठारह तारीख को जुलाई को बंगलोर में विपक्षी दलों की बैठक होने जा रही है।
जब आपस में ही ये लोग लड़ रहे हैं।
कांग्रेस शासित राज्य है कर्नाटक, वहाँ की राजधानी बेंगलोर में, वो पहले ये बैठक शिमला में होने वाली थी, अब बंगलोर में होने वाली है। तो मुझे लगता है कि nitish kumar तो एक तरह से विपक्ष का चेहरा बनने से रहे, ये तो विपक्ष के अंदर ही ये हाशिए पर चले गए हैं। और अभी तो ऐसा लग रहा है कि सब कुछ ठीक ठाक नहीं है बिहार के महागठबंधन में। और अभी तो ऐसी ऐसी चर्चाएं भी आ रही हैं, खास के तब से तेजस्वी को चार्जशीट किया गया है सीबीआई ने, कि हो सकता है पलटू राम जो है एक बार फिर ना पलटी मार दें। अभी इसकी भी चर्चा गर्म है। तो पलटू, हाँ पलटू राम ही है, इनके तो डीएनए में पलटी मारना लिखा हुआ है, तो ये, ये कब क्या कर दें इनको खुद नहीं पता है।
अच्छा, जा सकते हैं फिर। लालू जी को ऐसा आभास लग गया है कि हाँ nitish kumar जा सकते हैं, तभी इसी कारण ऐसा विवाद हो रहा है क्या एक दूसरे?
हाँ लगता है, हाँ कुछ कुछ तो लग रहा है, कुछ तो लग रहा है कि मतलब जिस तरह से सब कुछ नहीं ठीक से चल रहा है। और मुझे तो लग रहा है कि जो आपने कहा कि शिक्षा मंत्री और के के पाठक का जो विवाद है, उसमें भी कहीं ना कहीं मुझे तो ये संदेह है कि जैसे कि के के पाठक को nitish kumar ही मतलब शह दे रहे हों, और जो के के पाठक कर रहे हैं शिक्षा मंत्री के खिलाफ वो वो nitish kumar के कहने पर ही कर रहे हों। तो एक तरह से लग रहा है कि नीतीश को, चूँकि शिक्षा मंत्री जो है प्रोफेसर चंद्रशेखर वो राजद कोटे से हैं, तो nitish kumar एक वहाँ पदाधिकारी को रख के उनको डिमोरलाइज करना चाह रहे हैं। और जो आपने एक बात कही अब वो अशोक चौधरी और सुनील सिंह वाली बात, वो बात भी सही है। कुछ किसी ने बयान दिया था कि हम लोग सुनील सिंह का नोटिस नहीं देते लेते, हाँ तो सुनील सिंह ने कुछ पलटवार किया है।
अशोक चौधरी ने कहा था।
तो ये महागठबंधन में ये वार पलटवार हो रहे हैं, ये तो कोई मतलब अच्छी चीज़ नहीं है इनके लिए। जी
सर एक चीज़ और है, जिस प्रकार से तेजस्वी यादव को चार्जशीट किया गया है, तेजस्वी यादव हमेशा कह भी रहे थे कि हमें ऐसी आशंका है कि सुप्लीमेंट्री चार्जशीट में हमारा नाम डाला जाएगा और जब मानसून का सत्र चलने वाला है तो कहीं ना कहीं इस्तीफे की मांग बीजेपी कर रही है और मानसून सत्र में तेजस्वी यादव से इस्तीफे का डिमांड बीजेपी करेगी और इसको लेके लगातार बीजेपी जो है ये बातें भी कह रही है कि nitish kumar को तेजस्वी यादव से इस्तीफा मांगना चाहिए।
नहीं नहीं, वो तो देखिए, पहली बात तो सीबीआई की विश्वसनीयता विश्वसनीयता बिल्कुल ख़त्म हो गई है। या जितनी भी केंद्रीय एजेंसियां हैं, चाहे सीबीआई हो, ईडी हो, आईटी हो, एनआईए हो, इन सभी एजेंसियों को बिल्कुल मतलब एक तरह से राजनीतिक विंग बना दिया गया है भाजपा का, और ये लोग सिर्फ भाजपा के इशारे पर काम करती हैं। सीबीआई को तो सुप्रीम कोर्ट ने ही कह दिया है कि पिंजड़े का तोता है। तो इन केंद्रीय एजेंसियों की तो विश्वसनीयता समाप्त हो गई है। और भाजपा वाले किस मुंह से मांग करेंगे तेजस्वी के इस्तीफे की, जबकि खुद एक तड़ी पार गृह मंत्री बने हुए हैं अमित शाह। पहले वो तड़ी पार भी इस्तीफा दे दें, है ना। और यहाँ ब्रजभूषण सिंह की गिरफ्तारी नहीं हो रही है, जो कि इतना खूंखार माफिया सरगना है, गुंडा है, मवाली है, महिला पहलवानों की छाती दबाते घूमता है, और उस ब्रजभूषण शरण सिंह की गिरफ्तारी नहीं हो रही है क्योंकि वो भाजपा का माननीय सांसद है। तो भाजपा वालों को तो कोई मतलब नैतिक आधार नहीं रह गया है किसी का इस्तीफा मांगने के लिए। मांगने के लिए चूंकि विपक्ष में है तो मांगेंगे ही, वो उनका काम ही है, लेकिन उनको कोई नैतिक आधार नहीं है मांगने का।
तो कैसे लड़ाई जीत पाएंगे narendra modi से जब आपस में ही nitish kumar, लालू यादव?
देखिए, narendra modi की लड़ाई तो अखिल भारतीय लड़ाई होगी ना। वो लड़ाई ऐसी बात नहीं कि सिर्फ बिहार तक सीमित है। ये लालू हो या नीतीश हो, ये लोग तो बिहार के क्षेत्रीय नेता हैं। और वो जो लड़ाई मोदी के खिलाफ होगी तो लोकसभा चुनाव की लड़ाई होगी, वो कश्मीर से कन्याकुमारी तक लड़ी जाएगी, जिसमें सबसे बड़ी विपक्षी पार्टी तो कांग्रेस है। और अभी हाल के कुछ महीनों में Rahul Gandhi का कद बहुत बड़ा हुआ है, खास के जो भारत जोड़ो।
Rahul Gandhi अभी सिसक हरा सकते हैं, करारी हार दे सकते
क्यों नहीं करारी हार दे सकते हैं? अभी कर्नाटक में मोदी की चटनी बना दी Rahul Gandhi ने, है ना, और उसके पहले हिमाचल प्रदेश में मोदी की चटनी बनाई Rahul Gandhi ने, और अभी तो तीन चार राज्यों में और चुनाव होने वाले हैं इस साल, जैसे मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़, तेलंगाना, हर जगह भाजपा की हालत पतली है, ऐसी खबरें आ रही हैं।
हैं? देखिए, सीधे तौर पे पूर्व IPS Amitabh Das जी थे। बिहार के महागठबंधन में जो सब कुछ ठीक ठाक नहीं चल रहा है, इसको लेके उन्होंने सीधे तौर पे तमाम बातों को अवगत कराने का काम किया और सीधे तौर पे कह दिया है कि 2024 में जो महाभारत होगा, Rahul Gandhi का कहीं ना कहीं कद बढ़ा है और 2024 में narendra modi का सुपड़ा साफ Rahul Gandhi कर देंगे। रोहित, darsh news, पटना।